पंजाब नेशनल बैंक घोटाले में आरोपी हीरा कारोबारी नीरव मोदी का अलीबाग स्थित बंगला डायनामाइट से ध्वस्त किया गया। बीच के पास बने करीब सौ करोड़ रुपए के इस बंगले को तोड़ने का दूसरा चरण मंगलवार को शुरू हो गया। अब तक उन ढांचों को गिराया गया है जिनमें शीशे लगे थे। बंगले में लगे शीशों को इसलिए हटाया गया क्योंकि विस्फोट के बाद यदि शीशे उड़कर पास के बंगलों में गिरते तो इससे बड़ा नुकसान हो सकता था। प्रशासन का कहना है कि ये बंगला अवैध तरीके से बनाया गया है और इसीलिए इसे गिराया जा रहा है। गुरुवार को बंगले के पिलर्स में छेद कर डायनामाइट लगा दिया गया। इन्हें एक रिमोट से जोड़ा गया जिसकी मदद से बंगले को गिराया गया। नीरव मोदी करीब तेरह हजार सात सौ करोड़ रुपए के पी एन बी घोटाले का मुख्य आरोपी है। घोटाला उजागर होने के बाद नीरव मोदी के कई ठिकानों पर छापे पड़े और उसकी संपत्ति जब्त की गई। कई बेडरूम और हॉल वाले इस बंगले में एक हजार स्क्वायर फीट का स्विमिंग पूल भी है। मोदी ने इस बंगले के बाहर अवैध तरीके से गार्डन भी बनवाया था। इस इलाके में राज्य और तटवर्ती क्षेत्र के नियमों का उल्लंघन कर बनाई गई अट्ठावन अन्य निजी इमारतों को भी नोटिस भेजा गया है। High Court ने सरकार को यह बताने का निर्देश दिया था कि वो अलीबाग में बीच के किनारे बने अवैध संपत्तियों के खिलाफ क्या कार्रवाई कर रही है।